अगर आप खराप से खराप company के शेर को भी अगर आप सही timing में खड़िदते हो तो भी अपर पैसे कम आऊगे और एक अच्छे से अच्छे fundamental strong वाली company का भी itself करते हो उसे अपको क्या समझ में आ रही है की Isto स्टोक मर्केट में अच्छे कंपणी के शेयर पे अपने पैसे को इंबेस्ट करना बरीबर नहीं बलके अच्छे कंपणी के शेयर को आप कब खरीद रहे हो आपका टाइमिंग बहुत जदा मैटर करती है अगर आप अच्छा खासा पैसा कमाना चाहते हो लॉंग टाइम में तो आज के इस वीडियो में पूरा राज़ खोल दूँगा कि आखिर Deutsch में किसी भी शेयर को खरीदने का आखिर टाइमिंग क्या है, वो पर्फेट टाइमिंग क्या है वह सारा डीटेल आपको आज के इस वीडियो में शीखने को मिल जाएगा आप कभी railway station गए हो अगर गए होंगे तो आप कभी न कभी एक चीज नोटिस किये होंगे कि railway station में जब train रुका हुआ रहता है तब उस पे कोई नहीं उठता है लेकिन जब train छोड़ देता है जब train चलने लगता है तो भागते हुए train को सब कोई पकड़ने के लिए दौन मारत है एकदम flat चलता है slow down चलता है तब उस company के share कोई नहीं खड़िपता उस पे कोई भी इंट्रेस नहीं दिखाता लेकिन किसी भी company के share जब आचानक भागने लगता है आचानक उपर की तरफ जाता है आचानक वह 10-15 हो गया 20 हो गया 100 हो गया तब उसको सब कोई बाइं करने के लिए आ जाता है तब वह company के share पर सब कोई इंट्रेस दिखाता है यह आपको नहीं करना है जिस तरह भागते हुए train को पकड़ना आपके लिए हानिक रख है एक्सिदेंड भी हो सकता है सेम उसी तरह कोई company का share आचानक जब भाग रहा है आचानक जब माल लो किसी company का आच share बता दे रहा हूं कि किसी भी company का perfect buying level किसी को नहीं पता अगर आप यह एक्सपेक कर रहे हो कि इस वीडियो में मैं आप लोगों को यह बताऊंगा कि perfect buying level क्या होता है तो आप इस वीडियो को यहीं पर छोड़ के जा सकते हूं क्यूंकि राखे जुन-जुन वाला सर को भी न अगर आप अपना logic के स्वाल करके किसी भी share को खरीदते हो तो आप अच्छा पैसा कमा लोगे तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को magic तो नहीं बताऊंगा भविश्वता नहीं पता लेकिन हाँ logic के स्वाल करके मैं आप लोगों को एक ऐसा knowledge दूंगा ताकि आप आप खुझ से ये decision ले पाऊगे कि किसी भी share को आपको कप खरीदना चाहिए देखो इसको समझने के लिए आपको दो point को समझना होगा ये दो point को अगर आप समझ जाते हो तो आप खुझ से ये decision ले पाऊगे कि कि किसी भी share को आखिर कप खरीदना चाहिए दो point में से पहला आप जो कंपनी का share को खरिदना चाते हो उस company का छार्ट को अड़नेटीफै करना kinda होगा। उसुग success का जो charl है उसको सभ़ना होगा। कैसे समझ ना है वो तो मैं आप लोगों को वीडियो में आगे बताऊँगा। तो पहला point है कि जो company के share को खरीदना चाहते हो, उसका chart को आपको समझना होगा, और दूसरी तरह market को समझना होगा, market का जो chart है, उसको समझना होगा, share market का market मतलब nifty 50 का जो chart है, census का जो chart है, उसको आपको समझना होगा, तो ये दोनों chart को कैसे समझना है, वो वीडियो में आगे हें लेकिन उससे पहले में आप लोगों को बतादूं कि अगर आप लोगों ने अभी तक अपना डिमेट एखूंट नहीं बनाया है और अगर आप अपना डिमेट एकाउंट को फत्री में बनावना REP THEM मैंने link दे दिया है आप वहां से जाके grow हो, uptox हो, angel1 हो या फिर 0-10 हो आप कहीं भी अपना account को free में खुला सकते हो नीचे मैंने link दे दिया है आप वहां से जाके download करके खुलवा लो और इसके अलावा share market से लेटर अगर आपको कुछ पुछना है मेरे से तो आप सीधे instagram पर जाओ वहां पर आका स्पर से 03 सर्च करो वहां पर मुझे follow करके message कर दो आपका पूरा problem का solution मिल जाएगा तो चलिए वो chart को समझते हैं एक तरफ आपका जो company का share है उसका chart एक तरफ market का chart चार्ट को समझने से पहले आप एक example को सुन लो तो आपको आगे की चीजे काफी जदा आसानी होगी समझने में देखो यहां पर मैं आप लोग को दो company का chart को दिखाऊंगा एक बहुत जद अच्छा company, fundamentally strong company, index का company और एक बहुत जदा घटिया company दोनों company का chart को दिखाऊंगा, सिखाऊंगा और यह सिखनी के बाद आप इस film में expert हो जाओगे कि किसी भी company का share को आपको कप खरीदना चाहिए, ठीक है तो पहले मैं ने open किया कि एक बहुत ही जदा खराब company, जो एकदम घटिया company है, बहुत सारा investor का जो पैसा है, वो डुबा के रख दिया है यह company मैं all time इसका जो चार्ट है, जब से यह company share market में list हुई तो अपसे लेकर आज तक का जो चार्ट है, मैंने open किया, देखो उपर पाहार बना था, उपर से नीचे तक पाहार टूट पर आ है, पहले 304 रुपया इस company का share का price था, आज की date में देखो 18-19 रुपया चल रहा है, अच्छा का सा return बन चुगा होगा, क्योंकि यहाँ पर देखे ग्राफ उपर गया है, अब यह तो गया baker company का example, अब मैं यहाँ पर index का company का example दिखाता हूँ, वो index का company यहाँ पर मैं ने open कर दिया, यहाँ पर देखिए, जब से company list हुई है, तब से लेकर आज तक share order को खुसी क के बावजुद, जिन लोगों ने इस label पर buy किया है, उनका आज हालत क्या होगा, तो इससे आपको क्या समझ में आ रही है, कि stock market में पैसे को invest करना बरी बात नहीं, बलकि stock market में पैसे को सही time पे invest करना, यह बहुत बरी बात है, तो उसके लिए तो आपको knowledge लेना होगा, और knowledge को अगर आप समझ जाते हो, तो आपका जवाब मिल जाएगा, तो पहले वाला point क्या था कि जिस भी company का share को आप खरीदना चाते हो, उसका chart को आपको समझना होगा, तो for example, मैंने Reliance Industry का यहाँ पे chart को open किया, example देने के लिए, आपका वो कोई भी share हो सकता है, जो share को आप खरी नीचे आया है, फिर उपर गया है, फिर नीचे आया है, मतलब कि किसी भी company का share permanent नहीं है, कि वो हमेशा उपर जाएगा, वो उपर जाता है, नीचे जाता है, उपर जाता है, और ultimately अगर वो company का business अच्छा रहा है, तो ultimately long time में उस company का graph उपर ही जाएगा, ठीक है, last 5 साल का performance द तो strong होना ही चाहिए, ये सारी जो technique है, ये सारी जो knowledge है, वो तभी काम आएगा आपके life में, जब आप सही decision ले रहे हो, कि आपका जो company का share को आप खरीदना चाते हो, वो company का business अच्छा होना चाहिए, तो ही आपको ये सारा जो knowledge है, वो काम देगा, ठीक है, तो Reliance Industry बहुत गया है, नीचे गया है, काफी ज़दा board हो रहे होगे, ठीक है, knowledge वाली चीज़े जो होती है, वो board ही होती है, लेकिन आपको सीखने को बहुत ज़दा मिल जाएगा, अब यहाँ पे पहला तो गया कि आप जो company का share को खरीदना चाहते हो, उसका तो काम खतम, अब यहाँ पे म share market भी ultimately उपर ही गया है, अब एक और चीज़ देखिए, 2020, corona के time, corona के time तो market काफी ज़दा crash हुआ था, market में बहुत बढ़ा तबाही आया था, तो उस time share market का हाल देखिए, कितना ज़्यादा जटका मिला था, कितना ज़्यादा निफ्टी-फिप्टी का जो chart है, वो नीचे ग गया था, क्या समझ में आ रही है, कि जो अच्छे company है, stock market में जो अच्छे-च्छे company है, जो fundamental strong company है, वो market के हिसाब से चलता है, एक तरफ तो वो अपने business के हिसाब से चलता ही है, जैसे business बढ़ेगा, वैसे उस company का chart बढ़ेगा, लेकिन एक तरफ market के भी हिसाब से चलता है, देखो, last एक साल में Nifty 50 कितना बर उपर गया है, कितना बर नीचे गया है, तो कुल मिला कर बात यह है कि जब भी market खराब हो, जब भी Nifty 50 का जो graph है, वो नीचे आएगा, तो आप देखना जो company का आप share को खरिदने जा रहे हो ना, उस company का share का price भी नीचे जाएगा, जब भी market उपर जाएगा, उस company का share का price भर जाएगा, जब भी market नीचे आएगा, उस company का share का price कम जाएगा, हमेशा सच नहीं होता, लेकि 90% cases में आपको ऐसा ही मिलेगा, देखो, आपको हर 2-3 मेहना में ऐसा मौका मिलेगा, market उपर जाता है, नीचे आता है, आप देख रहे हो ना, Nifty TPP लास एक साल में उपर गया है, नीचे गया है, उपर गया है, नीचे गया है, तो जब उपर जाता है, तब आप मत खरीदो, ठीक है, जब नीचे आता है, मौके पे चोका लगाओ, यही secret में आप लोगो को बताना चाहता हो, कि जब मौका मिले, आप उस मौके का भरपूर फायदा उधाओ, मार्केट आपको हर 2-3 मेने में मौका देगा, मार्केट उपर जाता है, नीचे आता है, हर बार आपको मौका देगा, उस मौके का भरपूर फायदा उठाओ, आप सोना खरीदते हो ना, for example, आपको सोना खरीदना है, तो जब सोने का भाव बढ़ता है, त आप खरीदोगे, आप तो वेट करते हो, तो जब सोना खरीदने का भाड़ी है, तब आप कॉंप्रोमेस करते हो, और जब अच्छे अच्छे कंपणी के शेर को खरीदना चाते हो, उस टेम आप क्यों कंप्रोमेस नहीं करते हैं, ठीक है, तो बाजार आपको हमेशा मौका देगा, उस मौके का भरपूर फायदा उठाओ, और हमेशा ध्यान रखना कि अच्छे and fundamental strong वाली ही कंपणी का शेर को खरीदना है, जिस कंपणी का बिजनिस खराब हो, उस कंपणी का अगर आप शेर को खरीदते हो, किसी भी लेबल पर खरीदो, चाहे आपका टाइमिंग क अच्छे अच्छे कंपणी कौन सा होता है, तो उसके लिए मैंने एक special वीडियो बनाया है, ये left वाली वीडियो देख लेना, पांच ऐसे कंपणी मिल जाएगा, जिस कंपणी का fundamental बहुत ज़दा strong है,